दोस्तो आज में आप लोगों को पताऊंगा कि आप अपने WhatsApp एकाउंट को डिलीट कैसे कर सकते हैं अगर आप इसके बार में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो वीडियो को सुरू से लेके इंटर पूरा देखते रहिए तो नमस्का दोस्तो मैं आप विवासमाजी और आप देखरें भी भुजूर्ण हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है तो चली वीडियो के स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम अपने फोन पर WhatsApp एकाउंट को ओपेन कर लेते हैं तो चली WhatsApp ओपेन करने के बाद एकदम टॉप में राइट साइड में जो त्री डॉट का ओप आपको यहां पर दो आपसन मिलता है या तो आप नंबर चेंज भी कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं तो आज हम आपको बताएंगे कि कैसे डिलीट किया जाता है तो अगर आप नीचे देखते हैं तो आपको एक आपसन मिलता है पहले कंट्री तो आप यहां से कंट्री का आपका एकांट बना हुआ है जिस नंबर से तो country चूज कर लिए next आपका यहां पर option है phone number यहनी जिस नंबर से आप create किये थे वो number आपको यहां पर type करना है तो चली हम लोग यहां पर number को type कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा number type हो चुका है number type करने के बाद नीचे आपको एक button मिलता है delete my account इस पर आपको click कर देना है delete my account में click करने के बाद आपको next option मिलता है जहां पर आपको reason देना होता है कि किस बज़े से आप इसे delete करना चाहते हैं तो select reason में click किजएगा और यहां से आप कुछ भी reason दे सकते हैं तो हम यहां पर others में click कर देते हैं और नीचे आपको और एक option है how can we improve यहां पर आपको चाहिए लिख सकते हैं नहीं तो नहीं भी लिख सकते हैं क्योंकि यहां पर optional है यह सारे करने के बाद नीचे आपको और एक option मिल जाता है delete my account इस button पर click कर दिजे इसमें आप जैसे click किजएगा तो नीचे आपको फिर से option मिलता है delete my account का इस पर आप click कर दिजे और इस पर click करते ही आपका account delete हो जाएगा और यह simple step को follow करके आप किसी भी WhatsApp account को delete कर सकते हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि पूरा process आप लोगों को समझ में आ चुका है अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजे कमेंट कीजे अपने फ्रेंड्स और रेलेटिव केसा सेयर कीजे और अभी तक चैनल को सबस्काइब नहीं की तो जल्दी से जल्दी चैन